इस ग्रंथ का नाम है भविष्यत परार्ध, जो कि 600 साल पुराना है और ये इसका प्रकाशित संस्करण है। bhavishyamalika के इस ग्रंथ में पंच सखाओं में श्रेष्ठ संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि जब kaliyug के अंतिम काल में kalki अवतार का लीला आरंभ होगा, तब उड़ीसा में बार-बार आकाश मार्ग से प्रचंड गर्जना सुनाई देगा। आध्यात्म के भाषा में इसे भैरवी का चित्कार कहा जाता है एवं विज्ञान के भाषा में स्काई क्वेक्स। ये स्काई क्वेक्स एक तरह के भूकंप ही होते हैं। अंतर केवल इतना है कि ये जमीन पर नहीं होते बल्कि ऊपर आकाश में होते हैं और कभी-कभी ये इतने शक्तिशाली होते हैं कि एक पूरा का पूरा शहर कई सेकंड्स तक थर-थर कांप उठता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे 29 अक्टूबर के दिन उड़ीसा का नीलगिरी शहर कांप उठा था।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
जय जगन्नाथ। तारीख था 10 अक्टूबर 2021। यूएस के न्यू हैम्पशायर में सुबह के करीब ग्यारह बजकर तीस मिनट पर एक रहस्यमय प्रचंड गर्जना यानी एक मिस्टीरियस लाउड बूम सुनाई दिया, जो कि इतना शक्तिशाली था कि लकड़ी से बने घर दहल उठे। यदि यह आवाज एक निर्दिष्ट अंचल में सुनाई दिया होता तो अलग बात होता, परंतु यह आवाज न्यू हैम्पशायर के 40 सिटीज में सुनाई दिया था। हैरानी की बात यह है कि यूएस मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने साफ-साफ कहा कि उस समय पर उस अंचल में कोई भी भूकंप नहीं हुआ था। यूएस मिलिट्री ने भी साफ-साफ कहा कि उस समय पर उस अंचल में किसी भी प्रकार का मिलिट्री एक्टिविटी नहीं हुआ था। लोकल पुलिस ने भी साफ-साफ कहा कि उस समय पर उस अंचल में किसी भी प्रकार का अनयूजुअल एक्टिविटी जैसे कि बॉम्ब ब्लास्ट इत्यादि नहीं हुआ है। तो फिर ये प्रचंड गर्जना आखिर आया कहां से?
Little after 11:30, we heard a really loud boom and a really subtle shake.
All of a sudden, this huge boom, sounded like something huge fell in the house <laughs> somewhere.
28 अक्टूबर 2024 के दिन बीबीसी के साइंस फोकस में डॉक्टर क्लेयर आशर ने एक रोचक आर्टिकल प्रकाशित किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि रहस्यमय आसमानी भूकंप दुनिया भर में आतंक मचा रहे हैं, पर कोई नहीं जानता क्यों। स्काई क्वेक्स एक तरह के भूकंप ही होते हैं। अंतर केवल इतना है कि ये जमीन पर नहीं बल्कि ऊपर आकाश में होते हैं। पिछले 5 सालों के अंदर इनका संख्या बहुत ही अधिक बढ़ चुका है और पूरे पृथ्वी पर हर साल लगभग 20 से अधिक स्काई क्वेक्स होते हैं। इसी कारण अलग-अलग देशों में इसे अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि न्यूयॉर्क स्टेट के नियर सेनेका लेक अंचल के लोग इसे सेनेका गन्स कहते हैं, बेल्जियम के लोग इसे मिस्ट पॉयफर्स कहते हैं, जापान के लोग इसे उमिनारी कहते हैं और हमारे भारत में इसे भैरवी का चित्कार कहा जाता है।
अलग-अलग वैज्ञानिक इस घटने के अलग-अलग एक्सप्लेनेशंस देते हैं। कोई कहता है कि ये सोलर फ्लेयर्स के कारण होते हैं, तो कोई कहता है कि अंडर वाटर केव्स कोलैप्स होने के कारण होते हैं, और कोई कोई इसे ऑफशोर सुनामी एवं एवलांच से जोड़कर देखते हैं। मिलिट्री एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये आवाज सोनिक बूम के कारण होता है, जो कि तब होता है जब एक फाइटर एयरक्राफ्ट अपने अत्यधिक स्पीड से साउंड बैरियर को तोड़ देता है। परंतु जिन भी अंचलों में ये सुनाई दिया है वहां पर ऐसा कोई भी एक्टिविटी रिपोर्ट नहीं हुआ है। नासा एवं एसा के कुछ वैज्ञानिकों ने कहा है कि बोलाइड एक प्रकार का मेट्योर होता है जो कि अर्थ के एटमॉस्फेयर से टकराकर एक्सप्लोड हो जाता है, और यदि ये एक्सप्लोजन किसी थिक क्लाउड के ऊपर होता है तो क्लाउड्स अंदर से खोखले होने के कारण उस विस्फोट का आवाज पृथ्वी के एक बड़े एरिया में इको के रूप में सुनाई देता है। हालांकि इसका अभी तक कोई भी फिजिकल एविडेंस नहीं मिला है। एक और थ्योरी कहता है कि आवाज पृथ्वी के सतह पर उपस्थित गैस एस्केपिंग पॉइंट से निकलता है, जिनको कि हॉट स्प्रिंग्स यानी गर्म पानी का झरना कहा जाता है। परंतु ये आवाज ऐसे भी जगहों पर हुए हैं जहां पर किसी भी प्रकार का हॉट स्प्रिंग नहीं है। यानी निष्कर्ष यही निकल कर आता है कि ये मिस्टीरियस लाउड बूम यानी स्काई क्वेक्स ना बिजली कड़कने के कारण होते हैं, ना ही सोलर फ्लेयर्स के कारण होते हैं, ना ही किसी सेस्मिक एक्टिविटी के कारण होते हैं और ना ही सोनिक बूम के कारण होते हैं, बल्कि इनके पीछे एक गहरा रहस्य छुपा है, जो रहस्य bhavishyamalika के ग्रंथों में लिखा है। भविष्यत परार्ध नाम के ग्रंथ में संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि जब kalki अवतार अपने मायावी संहार तथा विनाश लीला का आरंभ करेंगे, तब उड़ीसा में बार-बार आकाश मार्ग के शून्यता में से एक प्रचंड गर्जना सुनाई देगा, जो कि कुछ और नहीं बल्कि स्वयं भैरवी का चित्कार होगा, जो मनुष्य जाति को सतर्क करते हुए कह रहा होगा कि अरे पापी मनुष्य, अब तेरे कुकर्मों के फल मिलने का समय आ चुका है। आज यही भविष्यवाणी उड़ीसा में वायरल हो रहा है, क्योंकि 29 अक्टूबर 2024 के दिन उड़ीसा के नीलगिरी शहर में कुछ इसी प्रकार का गर्जना सुनाई दिया है, जिसके कारण घर कांपने लगे, शेल्फ पर रखे हल्के सामान गिरने लगे और लोग हैरान परेशान हो गए। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, बल्कि इसी अंचल में इसी साल मात्र कुछ ही दिवस पूर्व समान गर्जना सुनाई दिया था और पिछले साल भी समान गर्जना सुनाई दिया था। केवल ये एक अंचल नहीं बल्कि उड़ीसा के बालेश्वर, भद्रक, कटक, जाजपुर, मयूरभंज जैसे अनेकों जिलों में पिछले 5 साल के अंदर ऐसा गर्जना अनेकों बार सुनाई दे चुका है, परंतु अभी तक ना साधारण लोग, ना वैज्ञानिक और ना ही सरकार इसके सत्यता को जान पाया है। प्रश्न है कि यह भैरवी आखिर है कौन और ये ऐसा चित्कार क्यों कर रही है? सनातन में विशेष रूप से तंत्र शास्त्र में माता भैरवी जी को देवी का श्रेष्ठ रूप माना जाता है। कुछ प्राचीन ग्रंथों में तो उन्हें त्रिमूर्ति यानी ब्रह्मा, विष्णु, महेश्वर जी से भी श्रेष्ठ कहा गया है। 10 महाविद्याओं में से एक माँ भैरवी माता पार्वती जी के एक अवतार हैं, जिनके स्वामी स्वयं शिव शंभू जी के अवतार भैरव हैं।
रक्त की तरह लाल वस्त्र, गले पर खोपड़ियों का माला, तीन आंखें एवं मस्तक पर अर्धचंद्र। माँ भैरवी समस्त चौसठ योगिनी, समस्त चंडी चामुंडा, यहाँ तक कि बावन भैरव के भी सरदार हैं, जो तब प्रकट होती है जब संसार में पाप, कुकर्म, अन्याय, अत्याचार तथा अधर्म का मात्रा अत्यधिक हो जाता है। माँ भैरवी जी को शुभंकरी भी कहा जाता है, क्योंकि वो अपने प्रिय भक्तों का रक्षा भी करती है। bhavishyamalika के शिव कल्प नवखंड निर्घंट में खुद महादेव जी ने कहा था कि द्वापर के पश्चात भैरवी गुप्त हो जाएगी और kaliyug के अंतिम काल में जाकर पुनर्वार प्रकट होगी, जब युग परिवर्तन का समय आ चुका होगा। kaliyug का अंतिम कालखंड अंग्रेजी वर्ष 2013 से शुरू हुआ था और तब से लेकर अभी तक उड़ीसा में भैरवी का चित्कार या गर्जना अनेकों बार सुनाई दे चुका है, जो कि स्पष्ट रूप से यह प्रमाणित करता है कि यही वो अंतिम कालखंड है जिसमें महाविनाश होगा, म्लेच्छ संहार होगा एवं अंतिम अवतार kalki भी उदय होंगे। परंतु यदि समय हो चुका है तो kalki कहाँ है? kalki अवतार को आज तक किसी ने भी नहीं देखा है, क्योंकि यह अवतार एक प्रकाशित अवतार नहीं है बल्कि एक महागुप्त अवतार है, क्योंकि वर्तमान के युग का नाम है kaliyug, जो कि इतना भयंकर है कि इस kaliyug पर राज करने वाला कली हमारे धर्म स्थलों में, हमारे कार्य क्षेत्रों में, हमारे परिवार में, हमारे जीवन में, यहाँ तक कि हमारे मन में भी प्रवेश हो चुका है। ऐसे स्थिति में यदि अवतार खुद आकर लोगों के सामने खड़े होकर भी बोल दे कि मैं अवतार हूं, तो लोग उनका मजाक उड़ाएंगे, उन्हें पागल बोलेंगे और अपने अपने रास्ते चल पड़ेंगे। चाहे वो वेद व्यास जी का भविष्य पुराण हो या पंच सखाओं का bhavishyamalika, दोनों ही प्राचीन ग्रंथों में कहा गया है कि kalki अवतार एक महागुप्त अवतार है जो अपना लीला गुप्त रहकर ही करेंगे, परंतु उसका प्रभाव मनुष्य समाज में अवश्य दृश्यमान होगा, जैसा कि आज हो रहा है। पिछले अध्याय में मैंने इसी परिवर्तन के विषय में अत्यंत विस्तार से चर्चा किया था। यदि नहीं देखे हैं तो अवश्य देख लीजिएगा ताकि आप इस kalki लीला को समझ पाए। bhavishyamalika के कालो निर्घंट ग्रंथ में हर एक घटना के समय को निर्धारित करके लिखा गया है। उन्हीं में से एक kalki अवतार के जन्म को लेकर है, जिसमें संत गुरु अच्युतानंद जी ने अपने दिव्य गणना के माध्यम से कहा था कि 90 अंक यानी अंग्रेजी वर्ष 1990 से 1991 के बीच उड़ीसा के आकाश में एक देवध्वजा यानी फॉलिंग स्टार दिखाई देगा, जो कि इतना ब्राइट होगा कि अनेकों अंचलों में रात का वातावरण दिन में परिवर्तित हो जाएगा। इसका कोई ठोस प्रमाण तो नहीं है, परंतु पंच सखाओं के अनेकों पुरातन भक्तों का कहना है कि ये घटना हो चुका है और उन्होंने इसे अपने आंखों से देखा है। यदि उनके बातों को मान लिया जाए तो वर्तमान kalki अवतार 30 साल से अधिक आयु के हो चुके हैं। और मैं इसे ऐसे ही नहीं कह रहा, बल्कि आज दुनिया में जिस प्रकार के घटनाएं हो रहे हैं उसी के आधार पर कह रहा हूं। किसी भी समय पर परमाणु युद्ध शुरू हो सकता है, किसी भी समय पर एक प्रलयंकारी भूकंप एवं एक प्रलयंकारी सुनामी हो सकता है, किसी भी समय पर भूस्खलन या डैम कोलैप्स या बाढ़ के कारण एक पूरा का पूरा शहर या एक पूरा का पूरा सभ्यता समाप्त हो सकता है।
आज से 10 साल पहले विश्व में ऐसा भयंकर स्थिति नहीं था और यदि आज है तो यह सामान्य बिल्कुल भी नहीं है। क्या आप बता सकते हैं कि केशव धृत kalki शरीर ये पंक्ति कौन से महान संत कवि के रचना का भाग है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि इस बार अयोध्या में दीपावली के अवसर पर कुल कितने दिए प्रज्वलित हुए थे? सही उत्तर है 25 लाख दिए। विजेता है सर्वोत्तम झा। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच सके। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।